हेलो फैमिली, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आई होप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। तो आपके बच्चे के लिए एक हेल्पफुल वीडियो लेकर आई हूँ। जैसे कि फ्रेंड्स, ठंडियों का टाइम है तो बच्चों का इस टाइम पे क्या होता है कि कलर थोड़ा सा पहले से डल हो जाता है, बच्चा थोड़ा सांवला जैसा लगने लगता है। तो ऐसे में क्या होता है कि हर माँ थोड़ा सा सोचने पे मजबूर हो जाती है कि बच्चे का रंग बहुत ज़्यादा डार्क होता जा रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है, इसके पीछे क्या रीज़न होते हैं और क्या आप इसके लिए उपाय कर सकते हो जिससे कि बच्चा अपनी रियल कॉम्प्लेक्शन में वापस आ जाए। वैसे फ्रेंड, जो आपके बच्चे होते हैं वो आपके ऊपर ही जाते हैं, जैसे आपके हस्बैंड हैं, जैसे आप हो, वैसा ही बच्चे कलर लेते हैं, क्योंकि बच्चे का जो कलर कॉम्प्लेक्शन होता है वो जेनेटिक होता है, जो पेरेंट्स से ही बच्चे में आता है। लेकिन कई बार क्या होता है फ्रेंड्स कि पेरेंट्स अच्छे खासे गोरे होते हैं, कलर उनका फेयर होता है, लेकिन बच्चे जब बॉर्न होते हैं तो उनका कलर थोड़ा सा डल हो जाता है कुछ टाइम बाद ही। ठीक है, तो ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे क्या रीजन होते हैं, सारी चीजें इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। साथ में कुछ ऐसे उपाय भी बताऊंगी जिससे कि आप अपने बच्चे का रंग फेयर कर सकते हो, बच्चे का जो कलर है रियल वाला उसको आप वापस ला सकते हो। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, तो आप इस वीडियो को पूरा देखें, ध्यान से देखें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें इसी तरीके की डेली हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं जल्दी से आज का वीडियो। तो फ्रेंड्स, पहले हम जानते हैं इसके रीज़न। तो फ्रेंड्स, इसके रीज़न बिल्कुल क्लियर है। जैसे कि सर्दियों का टाइम है, बेबी बॉर्न होता है तो डॉक्टर आपको क्या बोलते हैं कि बच्चे को पीलिया ना हो जाए, इसके लिए आपको डेली धूप दिखानी है। अब आप बच्चे को धूप दिखाओगे तो बच्चे की जो स्किन है वो एकदम से सेंसिटिव होती है, जो सूरज की जो किरणें होती है ना वो नहीं झेल पाती है, जिस वजह से बच्चे का जो कॉम्प्लेक्शन होता है, बच्चे का जो रंग होता है स्किन का, वो डल हो जाता है। दूसरी चीज़ है, ठंडियों का टाइम है, मालिश करने के लिए तेल वगैरह हम भर भर के यूज़ करते हैं बच्चे के लिए, जो गर्म तासीर के तेल होते हैं, बहुत सारे नुस्खे अपनाते हैं जैसे कि कैसे ना कैसे बच्चा ठंड से बचा रहे, बच्चे को ठंड ना लगे, तो वो हमारी माँ की चिंता होती है। लेकिन क्या होता है कि जब हम बहुत तरीके के तेल, ज़्यादा गर्म तासीर के तेल बच्चे की स्किन पर यूज़ करते हैं तो इससे भी बच्चे की स्किन का कॉम्प्लेक्शन डल हो जाता है। इसके बाद और भी रीज़न होते हैं, जैसे कि बच्चे के लिए आप सही स्किन केयर प्रोडक्ट यूज़ नहीं कर रहे हो, जो स्किन केयर प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हो वो बच्चे की स्किन को सूटेबल नहीं है, ये रीज़न भी हो सकता है। या फिर कई बार पेरेंट्स क्या करते हैं कि अपनी ही कोई क्रीम बच्चे को लगा देते हैं, बॉडी लोशन लगा देते हैं, तो इसकी वजह से भी क्या होता है कि बच्चे की स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है और हमारे जो प्रोडक्ट होते हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा केमिकल होता है जो बच्चे की स्किन झेल नहीं पाती है और बच्चे की स्किन डल हो जाती है, कलर काफ़ी ज़्यादा डार्क दिखने लगता है। इसके बाद जो न्यूबॉर्न बेबी होते हैं, अब आपका कलर अच्छा खासा फेयर है और बच्चे का कलर अगर डल हो गया है तो इसमें आपको घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। लेकिन तीन से चार हफ्तों में ही बच्चा अपने रियल वाले कलर में आ जाता है। जब आप उसका अच्छे से स्किन केयर करने लगते हो, अच्छे से उसका ध्यान रखने लगते हो, तो बच्चा अपने आप ही अपना कलर ले लेता है। ठीक है, आप जानते हैं कि जिन बच्चों का कलर कुछ रीज़न की वजह से डल हो गया है उसको आप कैसे फेयर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहली चीज़ है बच्चे के लिए जो आप मसाज ऑयल यूज़ कर रहे हो वो सही आपको चूज़ करना है। ऐसा नहीं जो बच्चे की स्किन को शूट नहीं कर रहा है, बच्चे की स्किन को और डल करता जा रहा है, ऐसा ऑयल आपको नहीं चुनना चाहिए। जैसे कि आपको सर्दियों में स्पेशली जैसे कि आप गर्म तासीर का तेल यूज़ करना चाहती हैं बच्चे के लिए, तो आप बादाम का तेल यूज़ कीजिए। आप जैतून का तेल भी यूज़ कर सकते हैं, जो फिगारो ऑयल आता है ना, वो भी आप यूज़ कर सकती हैं। आप सरसों तेल भी यूज़ कर सकती हैं। लेकिन आपको लग रहा है कि सरसों के तेल से आपके बच्चे का जो कॉम्प्लेक्शन है वो डार्क हो रहा है, तो फिर आप उसको स्किप कर दीजिए। आप बादाम तेल या जैतून का तेल लगाना स्टार्ट कीजिए। बादाम तेल से भी बच्चे का कॉम्प्लेक्शन डल नहीं होता है और ना ही जैतून के तेल से होता है। और रही बात गर्मियों की, तो गर्मियों में केवल और केवल आप नारियल तेल का ही यूज़ कीजिए अपने बच्चे की मसाज के लिए। इसके बाद जैसे कि आप गर्म तासीर के तेल से, हल्के गुनगुने तेल से बच्चे की मालिश कर रहे हो तो आप बॉडी पे लगा सकते हो, लेकिन चेहरे पे आपको बच्चे के तेल नहीं लगाना चाहिए। जैसे कि जो सरसों तेल वगैरह है, आप उसमें मेथी डाल के, लहसुन डाल के उसको गर्म बना रहे हो तो आप उसको पूरी बॉडी पर यूज़ कीजिए, लेकिन चेहरे को छोड़ दीजिए, क्योंकि चेहरे की स्किन बहुत ज़्यादा जल्दी इफेक्ट कर जाती है बच्चे की, तो लाल लाल दाने निकल आते हैं और एलर्जी टाइप की होने लगती है, चेहरा बच्चे का डल भी होने लगता है। इसके बाद है दूसरी चीज़, एक सही स्किन केयर प्रोडक्ट भी आपको बच्चे के लिए चुनना चाहिए। जैसे मैं रिकमेंड करूंगी, जो मेरा दोनों बच्चों के टाइम का मेरा जिस पे ट्रस्ट है वो है हिमालय पे। तो आप हिमालय के जो प्रोडक्ट हैं वो यूज़ कर सकते हैं अपने बच्चे के लिए, बहुत ज़्यादा जेंटल हैं, बहुत अच्छे इफेक्टिव हैं एंड बेबी की स्किन को भी फेयर बनाते हैं। मैं दोनों बच्चों के टाइम से ही यही यूज़ करती आ रही हूँ, अभी तक यूज़ करती हूँ। मेरा जैसे कि दूसरा बच्चा है वो भी चार साल का हो गया, अभी तक मैं हिमालय के प्रोडक्ट उसके लिए यूज़ कर रही हूँ। तो आप कंटिन्यू, आपका बेबी न्यूबॉर्न भी है तो भी आप अपने बच्चे के लिए हिमालय के बेबी प्रोडक्ट यूज़ कर सकती हैं। इसके साथ जैसे कि बच्चा न्यूबॉर्न है तो क्या होता है कि बच्चे को डायरेक्ट सन में आपको नहीं रखना चाहिए, इसे धूप दिखाने की सलाह दी जाती है, तो डायरेक्ट सन में नहीं रखना चाहिए कि सीधा बच्चे को सूर्य की रोशनी लग रही है। आपको बच्चे की पीछे साइड से या पैरों पैरों को धूप दिखाना चाहिए, हल्का सा सर निकाल के सर को धूप दिखाना चाहिए, हल्का पेट निकाल दिया, पेट को धूप दिखा दी, इस तरीके से धूप दिखाना चाहिए। ये नहीं बच्चे को चेहरा किए हुए आप बिल्कुल धूप के सामने लिए बैठे हो, ऐसा नहीं करना चाहिए। डायरेक्ट धूप बच्चे को नहीं देनी चाहिए और बच्चे को मुश्किल से मुश्किल आधा घंटे की ही धूप देनी चाहिए, इससे ज़्यादा बच्चे को धूप नहीं दिखानी चाहिए। और जो सुबह सुबह की खिली खिली वाली धूप होती है ना, वही बच्चे को दिखानी चाहिए, जैसे आठ से नौ दस बजे तक की जो धूप है। और ज़रूरी भी है, अगर आपका बेबी न्यूबॉर्न है तो धूप बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है बेबी के लिए, क्योंकि ये बच्चे को पीलिया होने से बचाती है, पीलिया की दिक्कत को ख़त्म करती है। इसके बाद जैसे कि आपको लग रहा है कि बच्चे की बच्चे का जो कलर है वो काफ़ी ज़्यादा डल हो चुका है, तो आप उसके लिए क्या करें कि कच्चे दूध को बच्चे के चेहरे पर लगा दें। जब वो सूख जाता है तो उसको बेड वाइप से क्लीन कर दें या फिर गीले कपड़े से भी आप क्लीन कर सकते हैं। बस ध्यान रखिए बच्चों की आईज़ के पास मत लगाइए, नोज़ के पास मत लगाइए। कच्चा दूध क्या वर्क करता है कि बच्चे की चेहरे से एक तो गंदगी को भी हटा देता है, जैसे बच्चा दूध पीता है गंदगी जम जाती है, काजल वाजल स्किन केयर प्रोडक्ट यूज़ करता है। अगर आप जैसे कि बच्चे को डेली डेली ठंडियों का टाइम में नहीं नहला रहे हो तो आप इस तरीके से कर सकते हो कि बच्चे के चेहरे पर थोड़ा सा कॉटन से कच्चा दूध लगा के छोड़ दीजिए थोड़े टाइम के लिए और फिर बेड वाइप से क्लीन कर दीजिए। इससे भी बच्चे का जो कॉम्प्लेक्शन होता है वो फेयर बनता है, बच्चा धीरे धीरे अपने रियल वाले कलर में आने लगता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये ऐसी चीज़ें हैं जो आपको सर्दियों में ज़रूर अपनानी चाहिए, जिससे कि अगर आपके बच्चे का कलर कुछ रीज़न की वजह से डल हो गया है तो वो फेयर हो जाए। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? लाइक ज़रूर करें अगर अच्छा लगा है तो, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। Bye bye, thank you.